Hello guys, good morning, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। स्वागत है आपका हमारे एक और नए ब्लॉग में। तो गाइस, इधर मैं सुबह सुबह उठ गई थी तो मैंने बना दिया है ये देखिए गरम गरम पोहा और चाय बच्चों की टिफ़िन के लिए। और इधर बन रही है सूजी का हलवा। तो गाइस, सूजी का हलवा भी लेके जाएँगे टिफ़िन में, दोनों चीज़ें जाएँगी टिफ़िन में लेके बच्चे। तो ये देखिए मैंने चाय भी गर्म होने रख दी है और बना रही हूँ सूजी का हलवा। कितना टेस्टी बनता है। और ये मैं देखिए काजू बादाम से करूँगी इसको गार्निश। तो इसकी हो गई है, देखिए गैस बन गया है हमारा सूजी का हलवा। तो इसके कर दिया डेकोरेशन। तो आज बने रहिएगा हमारे साथ वीडियो में। और मैं दोपहर में बनाने जा रही हूँ आज दो तरह के laddu. तो जैसे कि मैंने गरी पहले पिछले ब्लॉग में बहुत सारी नारियल छील के रखा था, घिस के रखा था, काट के भी रखा था, तो उसी का बना रही हूँ मैं। ये देखिए आ गई हूँ किचन में। तो मैं भून रही हूँ इधर सूजी और नारियल के laddu बनेंगे और सूजी आटे के भी बनाएँगे। तो ये नारियल को देखिए पीस के रख लिया है मैंने और इसमें मिला दिया है खोया, चीनी खोया, ड्राई फ्रूट और इसको मिक्स करके रखा है। तो ये देखिए इधर सूजी भुन रही है हमारी। सूजी के बाद भूनेंगे हम इसमें आटा। तो आटे सूजी के अलग बनेंगे, फिर बनेंगे नारियल के। देखते हैं कौन से laddu ज़्यादा अच्छे बनते हैं गैस, कौन से ज़्यादा स्वाद रहेंगे। और ये सूजी भुनने के बाद मैं भून रही हूँ इसमें आटा। ये देखिए सूजी निकाल दी है। गैस सर्दियों में laddu खाने ही चाहिए सभी को। तो ये देखिए मैंने ड्राई फ्रूट भी फ्राई करके रख लिए हैं और इधर गरी को भी सेक रही हूँ, थोड़े टुकड़ों में काट के रखी है। तो ये आटे वाले laddu में डालेंगे, अच्छी लगती है गाइस। सर्दियों में खाने चाहिए सभी को laddu, थोड़ी सर्दी कम लगती है और ताकत भी रहती है। तो ये देखिए मैंने मिक्स करके रखा है इधर और चाशनी भी बन गई है हमारी। तो हम बनाना शुरू करते हैं laddu. तो पहले मैं ये आटे वाले बना लेती हूँ गाइस। और laddu कैसे बनाते हैं ये भी देख लेना, आप कैसे बनाते हो ज़रूर कमेंट करना। हमारे कैसे बनते हैं तो हम बता रहे हैं। हमारे इधर तो मैं ऐसे बनाती हूँ, तो मैं ऐसे बना दिए मैंने और इसमें सब कुछ डाला है। तो सर्दी भी कम ही लगती है इनको खा के गाइस। तो ये देखिए मैं आटे के फटाफट फटाफट गरम गरम बनाए जा रही थी।
फिर ये देखिए गाइस, मैंने नारियल वाले laddu बनाना शुरू किया। तो इसमें थोड़ा खोया डाला, खोया डाल के थोड़ा गरम किया। उसके बाद ये घी डाला इसमें, तब जाके नारियल के बंधे, नहीं तो नारियल के फुट फुट जा रहे थे। तो इसके भी फटाफट गरम गरम ही बाँध लेते हैं। गाइस, लड्डुओं की यही खासियत है कि बनाओ तो गरम गरम ही बनते हैं, नहीं तो ठंडे होने के बाद नहीं बनते हैं। और ये देखिए दोनों तरह के हमारे laddu कंप्लीट हो गए हैं गाइस। आइए आप भी खाइए सर्दी में लड्डुओं का आनंद लीजिए। और आज गाइस पूरी दोपहर हमको नाश्ता बनाने के बाद नहाया धोया, फिर लड्डुओं में लग गई तो पूरा दोपहर लग गया है गाइस laddu बनाने में। फिर थोड़ा मैंने किया आराम, फिर आके इधर ये लड्डुओं को डिब्बे में रखा, उठा के प्लेटों में रखे थे तो फिर डिब्बों में रख दिए उठा के सब। मैंने कहा रख देती हूँ, नहीं तो चींटियाँ हो जाएँगी, सारी मेहनत ख़राब हो जाएगी। तो मैंने ढक्कन वाले डिब्बे में इधर मैं रख रही थी लड्डुओं को। और गैस आप भी आ जाइए, संक्रांत आने वाली है, इसलिए मैंने तो laddu पहले से ही बना दिए, फिर त्यौहार पे ना टाइम नहीं मिलता है तो थोड़े दो चार दिन पहले ही बना के रख दिए हैं। कोई आए तो पानी पिला सकते हैं। हमारे इधर laddu ज़रूर ही ज़रूर बनते हैं। तो गैस ये देखिए शाम हो गई है तो मैं बना रही हूँ शाम का खाना। और आज का ब्लॉग यहीं ख़त्म करते हैं। ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं एक और ब्लॉग में। Bye bye.